जैहिंद साथियों, आज का मेरा विशे है कि भारत में नफरती बातों का प्रभाव और उन्हें अपने हर्दे में ना रखना इवं भारत सरकार प्रदेश सरकारों से विनम्र निवेदन करना कि ऐसे नफरती बातों को देने वाले व्यक्तियों पर कड़ी से कड़ी सजा का प्रवावधान करें और रोकने के लिए प्रयास करें क्योंकि आए दिन कोई न कोई व्यक्ति कोई न कोई मंत्री जो पुराने गरंद हैं उन पर बयान बाजी करता है हो सकता है इससे उससे राजनेतिक लाब मिल जाए हो सकता है वह चंद मिनिटों में पुरे भारत में प्रसिद्ध हो जाए हो सकता है वह समाच की लोगों को भी इकठा कर दें लेकिन भारती सम्मिधान के अनुच्छे 25 में धार्मिक स्वतंद्रता की बात की गई है आप स्वतंद्र हैं कि आप किन विचारों को अंगिकृत करती हैं परंदों आपको यह अधिकार फ्राप्त कहां से हो गया कि दूसरे धर्मों की पुस्तकों के बारे में या अपने ही धर्मों की पुस्तकों के बारे में आप गलत बयान बाजी करें या कोई भी बयान बाजी करें या आप पर निर्भर करता हैं आप मंदर जाएं या मस्चीद जाएं आप गिर्जा घर जाएं या कुर्द्वारा जाएं या आप पर निर्भर करता हैं एक मनुस्त कई भार धर्माम्तरन कर सकता हैं तो यह हमें भारती सम्मिधान के अनुच्छेद 25 में यह हमें अतिकार प्राप्त है कि हम कभी कोई मताव लंबी हो सकते हैं वही एक व्यक्ति हिंदू भी है और कारांतर में वही व्यक्ति मुस्लिम धर्में परवर्तित हो जाता है वही व्यक्ति इसाई बन जाता है वही व्यक्ति पुना इंदू बन जाता है वही व्यक्ति बहुत बन जाता है तो यह आप पर भारती सम्मिधान ने खुली छूट दिये आप पर कि आप किस धर्म को अंगिकृत करेंगे और कब तक आप धर्म अपनाएंगे यह नहीं है धार अपना लिए और जो आपको अच्छा लगता हो धर्म उसको अपना ले जब तक अच्छा लगता हो परंतो आप किसी भी धर्म या किसी भी धार्मिक पुस्तकों के बारी में आप अपनी राय मत बैखते लिए इससे सामाजिक तानावाना प्रभावित होता है इससे समाज के अंदर आक्रूस पैदा होता है मैंने 205 विधान सभा रसूलाबाद कानपूर्द दिहाद से यह मेले का चुनाओ विधायक का चुनाओ लड़ा हूँ यह असंबले एलेक्षन 2022 का और मैं 315 गाओं चार सच्थे भूतों का भूतों का भुन किया हूँ मैंने अपने यूट्यूब पर मैंने अपने वाट्चप पर ऐसे कोई भी मैसेश नहीं लिखे या अपने भाशलों में कहा जिससे किसी की भावना को ठेश पहुंचता हूँ पिर यह मंत्रीपत पर आसीन होते हुए यह यह विधायक पत पर आसीन होते हुए आप ऐसे वक्त तब क्यों देती जिससे सामाजिक उथल पुथल हो जाए आपका राजनीतिक उद्देश से पूरा हो सकता है आप अपनी पार्टी को बहुमत की सरकार बना सकते हैं परन्तों यह धर्मिक भावना है यह जाती भावना ह भड़कार कर आप क्या हांसिल करना चाहिए भारतिस सम्मिधान में सभी जातियों को समान माना गया है और जात विहीन समाज की परिकल्पना की गई भारतिस सम्मिधान में जिसके लिए बाबा साब डॉक्टर भीमरो अंबेत कर सतत प्रहतन शीर रहे कोलंबिया द्यालय में 1916 में उन्होंने भाशन दिया था कि भारत देश में जाति विहीन समाज की आवज़ता है और उसी समय मात्मा गांधी ने भाशन दिया था बनारस में देश की आजादी के लिए तो आप ये समझी बाबा साब का वैचारिक मद्वेत ये था देश आजाद हो लेकिन जाति विहीन समाज आगे बढ़ें तब ही अम भारत को एक विक्षित राष्ट के रूप में देख पाएंगे ये जाती वैमनस्ता धार्मिक वैमनस्ता फैला कर लोग अपना मतलब हासिल कर लेती राजनीति को देशों को पूरा कर लेती लेकिन समाज भारती सम्मिधान तो जन मानस के अंदर घर्दय के अंदर इस्थापित है घर्दय में 26 जनवरी 1950 से भारती सम्मिधान धीरे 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 समस्त भारती नागिरकों के अंदर पैट चुका है और कोई यदि ये कहता है कि डाक्टर भीमराव अंबेद कर डाक्टर भीमराव अंबेद कर डाक्टर भीमराव के गुरू थे अम्मा बाड़ी कर जोनों ने सिक्षा के दौरान पढ़ाई के दौरान अपने पास भीमराव अंबेद करजी को बैठा कर पढ़ाती थी खिलाती थी वो ब्रामर थी और उनके वेवहार से प्रभावित होकर डाक्टर भीमराव सहाब ने अपने नाम सक्पाल बदल कर अंबेद कर रख दिया अंबावादे कर जो बाद में अंबेद कर होगी तो आप ये नहीं कह सकते कि कौन जाद प्रामर था कूर वैस शूद्र कौन खराब कौन अच्छा सभी अच्छे सभी अच्छे हैं सभी सम्मानित हैं सभी डिगनिफाइड हैं आपको ये मालूम होना चाहिए कि भारतिय सम्मिधान में सब लोग डिगनिफाइड हैं सब लोग आधार्णि सब लोग सम्मानित हैं इसलिए हमें कोई आईसा वक्तब देने से बचना चाहिए जिससे की मनुष्य के अंदर एक गलत होना हो आक्रोश पैदा हो एक दूसरे के प्रत्य व्यमनस्ता फैलती हो ऐसे वक्तब्यों को देने से उतनाजे और भारश सरकार और प्रदेश सरक्रारें ये सुनिश्चित करें कि ऐसे मंत्रियों को ऐसे विधायकों को ऐसे लोगों पर तकाल कानूनी कारवाई कर उनको धड़्दित किया ताकि समाज की अंदर एक जो सामाजिक समरस्ता है, समानता है, सद्भाव है, प्रेम है, उसको परक्ता रखा जाए. आज भी जिस गाउं में आप जाएगी वह सामाजी जातियां हो सकती समाज में लेकिन समाज की लोग एक दूसरे की बारे में चिंदन करते हैं एक दूसरे का सहयोग करते हैं कि इसलिए हमारा सभी धर्मों के लोगों से अनुरूद है कि आप अपने धर्म पर आधरित धिवन दिर आप अपने अपने धर्म का प्रचार और प्रशार भारती सम्मिधान के अंतरगत जो नियम कायदि कानून हैं उनमें रहकर आप प्रचार प्रसार करें और आप उसे में खुश रहें परंतों भारत के किसी भी भाग में आपको ये अधिकार नहीं है कि ऐसा वक्तब दें ताकि लोग में आक्रोस हो गुसा हो और आपस में लड़ाई जगड़े करने लगें शांती बरकरार रहने चाहिए कि भाग में आप एक प्रच राप आपको ये टुणात री जगज़े करने लगें आपको ये प्रच रहें हो जब सित्पूस दिफ। ये लिएकर प्रचाब करें बर्चाब आपको ये गभी बाती खूस. in such type of anti-social activities. Thank you very much for being with me. I am Dr. Santosh Hidal-Kaman, Advocate, speaking to you all. If you like this channel, kindly subscribe and share to your friend. Thank you very much for being with me.